हलो प्यारे बच्चों, वेलकम बेक टो और्गिनाइज नॉलिज चैनल और आज की जो वीडियो है उसमें हम डसकस करेंगे वक्षीट नमबर 34, क्लास 10 विशेविज्ञान है और ये वक्षीट आपके लिए 17 सेप्टमबर 2021 के लिए शेडिूल की गई है आज की जो वक्षीट स्टूडेंट्स उसमें हम धातू और अधातू जो चैप्टर है हमारा चैप्टर 3 उसी को जो है दोहराएंगे यानि हमारा चैप्टर वो कम्प्लीट हो चुका है आज की वक्षीट हमारी लिए रिवीजन वक्षीट है तो प्यारे बच्चों वक्षीट शूकरने से पहले अधातू के रूप में वर्गीकरत कर सकते हैं इसके अलावा एक और केटेगरी होती है उप धातू की ठीक है तो एक तरह से हम तीन में इसको वर्गीकरत करते हैं नेक्स देखिए धात्वे जो होती है धात्वे चमकदार होती है अधात्वर्दे वे तन्य होती है शोड़ कर जो सभी धात्वी हैं वो कमरे के तापमान पर कैसी होती है कमरे के तापमान पर ठोस होती है कमरे के तापमान पर जो मरकरी है वो कैसी है वो एक तरल धातु है तो यह इसका exception रहेगा अपवाद रहेगा नेक्स देखिए धात्वी जो है वो विद्युत धनात्मक त नुप्ति भयास होता है क्योंकि यह क्या करती है यह अपने ईलेक्ट्रों दूसरे को देती है और इलेक्ट्रों जब देते हैं तो उसके ऊपर कैसा आवेश आजा जाता है पॉजिटिव। चार जा जाता है धनावेश आ जाता है ऑक्सिजन के साथ धात्वे संयुक तो होकर क्या बनाती है बच्चो शारकी ऑक्साइड बनाती है जैसे मेगनीशम के साथ ऑक्सिजन जो है वो अभी क्रिया करती है और क्या बनता है मेगनीशम ऑक्साइड और ये एक शारकी उसके बाद देखिए, Aluminium Oxide और Zinc Oxide शार्किय और Amylia Oxide दोनों के गुंद धरम परदर्शित करते हैं और इन Oxide को उबह धरमी Oxide कहते हैं, यानि जो Zinc Oxide है, ZNO और Aluminium Oxide है, Al2O3, यह जो है, यह Amylia और शार्किय जो है, दोनों के गुंद परदर्शित करते हैं, इसलिए इन उबह धरमी Oxide कहा जाता है, नेक्स देखिए, जल एवं तनु अमलों के साथ, विबिन धातों की जो अभिक्रिया शीलता होती है, बच्चों, वो अलग अलग होती है, नेक्स है, अभिक्रिया शीलता के आधार पर, अवरोही क्रम में व्यवस्थित, सामाने धातों की सूच इसको याद भी किया जा सकता है, जैसे केदारनात का माली, आलू, जरा, फीके, पकाता है, कुछ, हींग, अजवायन और पढ़ेंगे, तो इस तरह से आप इसको याद कर सकते हो, के, पोटाशियम, सोडियम, केलशियम, मैगनीशियम, अलूमेनियम, जिंक, आयरन, लेड, हाइडरोजन, कॉपर, मरकरी, सिल्वर, गोल्ड और प्लेटिनम, ठीके न, तो ये जो है, ट्रिक से आप इसको याद कर सकते हो, तो ये जो श्रेणी है, इसमें जब हम उपर से नी हाइडरोजन क्रिया, श्रेंखला में हाइडरोजन से उपर सिध्धात में, तनु अमल से हाइडरोजन को विस्थापित करती है, यानि हाइडरोजन के उपर जितनी थी, वो सभी, जो आमल है, जैसे HCL है, उसमें से हाइडरोजन को क्या कर देती है, हाइडरोजन को विस्थ दाल पाती है नेक्स देखिए अधिक अभिक्रिया शील धात हुएं अपने से जो कम अभिक्रिया शील धात हुएं हैं उनको उनके लवन से क्या कर देती हैं विस्थापित कर देती हैं जैसे की आईरन है ये आईरन जो है लोहा वो कौपर से ज्यादा अभिक्रिया शील है और ये इसको इसके जो है क्या कर देगा उसके लवन से उसको विस्थापित कर देगा और जो है अपने आप इसको निकाल देगा ठीक है तो जैसे अभीक्रियाओं को कहा जाता है विस्थापन अभीक्रिया तो जादा क्रियाशील कम क्रियाशील को वहां से विस्थापित कर देती नेक्स देखिए अधातू के गुन धरम धातू के विपरीत होते हैं ये ना तो अधात वर्दे होती हैं और ना ही तन्य होती हैं यानि जो अधातू हैं उनको ना तो पीट कर चादर में बदला जा सकता है और ना ही उनको तारों में परिवर्तित किया जा सकता है ग्रेफाइट क्या है ये एक अधातु है इसको छोड़के सारी अधातु में वो उश्मा और विद्यूत की क्या होती है उश्मा और विद्यूत की कूच आलक होती है और जो ग्रेफाइट है वो विद्यूत का सूच आलक होता है अब यहां पर आपको बहुत ही आसान से जो है दो प्रश्न दिये गए हैं जिनके answer हम करेंगे पहला जो प्रश्न आपको दिया गया है निमलिखित मामलों में अपवाद लिखे तो आपको क्या करना है इनमें अपवाद लिखना है ए दिया गया है oxygen के साथ दातुएं संयुक्त होकर sharky oxide बनाती है तो oxygen के साथ संयुक्तों के जो धात्वे हैं चार के oxide बनाती है लेकिन अपवाद क्या है अपवाद है यहाँ पर फर्स्ट का अंसर लिख रही हूँ विच्छो जिंक oxide अपवाद है और aluminium oxide अपवाद है जिनको हम उबै धर्मी oxide कहते हैं clear यह दो example आप लिख दोगे बी दिया गया है धात्वे कमरे के तापमान पर ठोस होती है लेकिन अपवाद क्या है mercury अपवाद है hg ठीक है लिख देंगे आपे hg यानि क्या है यह mercury है तो यह दूसरे का अंसर हो जाएगा थार्ड देखिए c दिया गया है अधात्वे उश्मा और विद्युत की कूच आलक होती है लेकिन अपवाद है grey fight ग्रेफाइट जो है वो उश्मा और विद्युत का क्या है सूच आलक होता है तो इस तरह से आप इसको लिख देंगे clear है तो इसमें आप उधार लिख देंगे grey fight प्रेश्न दो देखीए बताइए निमलिकित कथ सत्य है या ए सत्य है ऑप्षिन ए जल एवम तनू अमलों के साथ विविन धातों के अभी क्रिया शीलता समान होती है तो ऐसा नहीं है बच्चो समान नहीं होती है तो यह आपका ए सत्य हो जाएगा ठीक है बी दिया गया है कोश्चिन आपको Aluminium Oxide एक उबह धर्मी Oxide है तो बिल्कुल Aluminium Oxide एक उबह धर्मी Oxide है तो ये ठीक है तीसरा दिया गया है अधात्वे धात्वों को Electron देकर स्वेम धन आयन में परिवर्तित हो जाती है तो अधात्वे जो है वो धात्वों को क्या देती है? अधात्वे धात्वे धात्वों को Electron देकर देती नहीं है धात्वे जो है अधात्वों को देती है तो ये आपका गलत हो जाएगा तो ये थी आपकी आज की बिटा Science की Worksheet I hope सभी students को ये clear है कोई भी doubt है आप पूछ सकते हो वीडियो अच्छी लेगी तो प्लीज लाइक कर दीजिए शेर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए So thanks for watching मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वक्शीट के साथ टेक केर